For latest Bollywood news and updates, please subscribe to BollyMid. अब रश्मी दिसाई तो स्वेंवर रचाने से रही, आर्थी का स्वेंवर भी शायद लोगों को इतना रास नहीं आता, क्योंकि आर्थी, इंडिपेंडेंट आर्थी तो जरूर है, लेकिन एंटर्टेंट्मिन के नाम पे शेहनाज और पारस के मुकाबले थोड़ा कम, तो ऐसे में बचे पारस और शेहनाज, खेर, अब इस शो में रोमैंस कम, लड़ाई जगड़े और मसाले ज़ादा नज़र आ रही हैं, कभी पारस की दुलहनिया ही आपस में भड़ जाती हैं, कभी लड़के शेहनाज को छोड़ दूसी लड़कियों में इंटरस्ट दिखाते नज़र आते हैं, तो कभी पारस और शेहनाज अपने पुराने प्यार, सिद्धात और महरा की यादों में खोई दिखते हैं, खेर, अब हाल ही की बात देख लीजे, एक टास्क के दौरान शेहनाज के दुलहों में से एक मयंक ने कर दी शेहनाज की बेजज़ती, जी हाँ, इतनी बेज़ज़ती की शेहनाज का पारा चढ़ गया, नेसल जब लड़के लड़कियों में टास्क हुआ, तो नवदीश ने पारस के लिए मिर्चियां खाए थी, उसको देखकर शेहनाज ने मयंक से भी उसके लिए मिर्चियां खाने के लिए कहा, लेकिन मयंक ने टास्क करने से साफ मना कर दिया, और कहे दिया कि वो इतना स्पाइसी नहीं खा सकते, इस पर शेहनाज कहती नजर आती है कि वो यहां रहने लायक नहीं है, क्योंकि वो उन्हें सैटिस्फाइ करने के लिए कुछ भी नहीं कर रहे, अब मयंक इस पर शेहनाज से बहस करने लग जाते हैं, यह मुद्दा यहीं नहीं थमता, आज आपको मुझसे शादी करोगे में शेहनाज और मयंक की लड़ाई देखने को मिलीगी, जहां एक तास्क के दोरान जुसे शेहनाज के भाई शेहबास कंड़क्ट करेंगे, वहां मयंक और शेहनाज में लड़ाई हो जाती है, और मयंक शेहनाज पर बायस होने का आरोप लगा देते हैं, इतना ही नहीं जब उनसे बात कर शेहनाज उन्हें ये कहती हैं कि वो कुछ भी नहीं कर रहे हैं, कि उन्हें importance feel हो, इस पर मयंक कहते हैं कि आप मुझको पहले तो पसंद थी, लेकिन आप आप मुझे पसंद नहीं आती इस पर शेहनास भड़क जाती हैं और उन्हें घर से जाने के लिए कह देती हैं पर इस डायलोग से आपको कुछ याद आया दोस्तो ये बाद सिधात ने भी शेहनास के लिए कही थी जब उन्होंने कहा था कि तो पहले मुझे को पसंद थी पर अब नहीं है और शेहनास सिधात के आगे पीछे घूमने लग गई थी कहिए तो नहीं कि ये सब करके मैं ग्लैम लाइट में आना चाहते हूं और शेहनास को खुश करने के लिए सधात की तरहा बनने की कोशिश कर रहे हों कहिए मैंग की कोई strategy तो नहीं आप strategy का दुपता नहीं पर हां इतना जरूर है कि पारस और शेहनास का आशिकों का आशियाना आशिकों का कम बिग बॉस की सस्ती कौपी ज़रूर लगता है आपका इस बारे में क्या ख्याल है? क्या वाकई में शो मुझसे शादी करोगे बिग बॉस का एक सस्ता वर्जिन है? आप इस शो को कितने नंबर देंगे एंटरेटेंट के नाम पर? हमें कॉमेंट बॉक्स में बताना न भूलें डोंट फरगेट तो लाइक, शेर और कॉमेंट